नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ दीपक भदौरिया। आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ एक्सप्रेस। रायपुर से खबर है जहाँ पर CM विष्णु देव साय का दौरा कार्यक्रम। जी हां, सुबह साढ़े ग्यारह बजे विभागीय बैठक करेंगे सीएम। दोपहर दो बजे एमओयू निष्पादन समारोह में होंगे शामिल। शाम चार बजे वैश्विक बाजार के लिए तैयार करने संबंधी पैनल चर्चा में होंगे शामिल। शाम छह बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे सीएम साय। अब तक जानकारी के साथ गोपी जुड़ गए हैं लाइव हमारे साथ रायपुर से। गोपी, आज क्या कुछ कार्यक्रम है मुख्यमंत्री के?
जी दीपक, बिल्कुल मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय आज राजधानी में आयोजित विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होने वाले। अगर हम बात करें उनके कार्यक्रमों की तो सबसे पहले वो लगभग साढ़े ग्यारह बजे पुलिस मुख्यालय पहुंचेंगे और वहां पर विभागीय बैठक लेते हुए नजर आएंगे। जिस तरीके से हमने लगातार देखा है कि अलग-अलग विभागों की समीक्षा बैठक मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के द्वारा की जा रही है। अपने विभागों के साथ साथ अन्य मंत्रियों के विभाग में समीक्षा और किस तरीके से योजनाओं का क्रियान्वयन हो रहा है उसमें लगातार वो अपडेट ले रहे हैं, फीडबैक ले रहे हैं। इसके साथ ही अधिकारियों को भी लगातार वो दिशा निर्देश जो है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। आज पुलिस मुख्यालय में विभागीय बैठक होगी, वहां पर कानून व्यवस्था की जो है फिर से वहां पर फीडबैक लिए जाएंगे, कानून व्यवस्था की समीक्षा की जाएगी, क्योंकि लगातार जिस तरीके से हमने देखा, चाहे वो एसपी कलेक्टर कॉन्फ्रेंस हो, चाहे वो अन्य बैठक हो, समीक्षा बैठक लगातार उनके द्वारा की जा रही है। और खास तौर पर कानून व्यवस्था जिसे लेकर लगातार चर्चाएं हैं, विपक्ष भी एक और कानून व्यवस्था को लेकर घेरती हुई नजर आ रही है, तो वही समय समय पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए इसकी समीक्षा जो है वो लगातार करते हुए नजर आ रहे हैं। आज भी पुलिस मुख्यालय में इसकी समीक्षा बैठक होनी और इसके पश्चात बता दें कि आज साइबर भवन का उद्घाटन जो है वो होने वाला है। साइबर भवन के उद्घाटन और एमओयू कार्यक्रम में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय शामिल होंगे। आधुनिक उपकरणों से लैस रहेगा यह साइबर भवन, जहां पर जब भी जो बड़ी साइबर ठगी की जहां पर बात आएगी या हाउस अरेस्टिंग जैसे घटना सामने आएंगे तो यहां पर इन आधुनिक टेक्नोलॉजी को लेकर जो हाई टेक्नोलॉजी है इससे लैस इस भवन में तत्काल कार्रवाई को लेकर फिर प्रोसेस किया जाएगा। तो ये छत्तीसगढ़ के लिए, छत्तीसगढ़ की जनता के लिए ये एक कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण आज यह साइबर भवन जो है उसका उद्घाटन होने वाला है, क्योंकि लगातार बीते कुछ महीनों से जो हाउस अरेस्ट के मामले हैं ना वो सिर्फ छत्तीसगढ़ में, पूरे देश में यह लगातार इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं। झारखंड, उड़ीसा जैसे जगहों से हाउस अरेस्टिंग की जो घटना है वो लगातार सामने आ रही है, तो उसके लिए कहीं ना कहीं यह मील का पत्थर साबित होने वाला है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
साइबर भवन का आज उद्घाटन मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय करने जा रहे हैं, जिसमें उप मुख्यमंत्री गृह मंत्री विजय शर्मा भी शामिल रहेंगे, सांसद बृजमोहन अग्रवाल इसमें मौजूद रहेंगे।
हम्म।
साथ ही तमाम जनप्रतिनिधि के साथ में आला के पुलिस के अफसर जो है वो इसमें मौजूद रहेंगे। तो कहीं ना कहीं ये आज छत्तीसगढ़ की जनता के लिए बड़ा दिन है। साथ ही प्रशासनिक जो टीम जो अपनी कहीं ना कहीं पूरी कोशिश करती है साइबर ठगी को रोकने के लिए, तो उनके लिए काफी मददगार होने वाला है साइबर भवन, जिसका आज उद्घाटन मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय करने जा रहे हैं। इसके साथ ही बता दें कि शाम चार बजे आज अपने नवीन मुख्यमंत्री निवास में जो नया रायपुर में स्थित है, वहां पर उद्योग के वैश्विक बाजार की तैयारियों से संबंधित जो पैनल है उस पर चर्चाएं की जाएगी। जो नई उद्योग नीति लाई गई है सरकार के द्वारा, इसमें किस तरीके से अन्य राज्यों के और विदेशों की कंपनियों को इसमें आकर्षित किया जाए, इसे लेकर आज जो चर्चा है, पैनल चर्चा है, उस पर मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। बता दें कि इसमें उद्योग मंत्री लखनलाल देवांगन भी मौजूद रहेंगे। उद्घाटन समारोह उद्घाटन समारोह में वो शामिल होंगे। इसके साथ ही जो मुख्यमंत्री है वो भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसके पश्चात बता दें कि मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जो है वो दिल्ली दौरे के लिए रवाना होंगे और कल महाराष्ट्र में जो शपथ ग्रहण समारोह है इसमें भी शामिल होते हुए नजर आएंगे।
बिल्कुल
साथ ही अपने आला जो वरिष्ठ नेता है दिल्ली में उनसे भी मुलाकात करेंगे और विभिन्न विषयों पर उनसे चर्चा भी की जाएगी। तो ये उनके तमाम आज के कार्यक्रम रहने वाले मुख्यमंत्री जिसमें कार्यक्रमों में शामिल होंगे, समीक्षा बैठक करेंगे, साथ ही दिल्ली दौरे पर भी रवाना होंगे। जी
बिल्कुल, दिल्ली दौरा जो उनका कुछ खास या अहम दौरा है, क्योंकि निकाय चुनाव से संबंधित कुछ चर्चा होने वाली है इस दौरे में या कुछ और विषय पर चर्चा होने वाली है, क्या वजह है कि जिसकी वजह से वो दिल्ली दौरे पर शाम को जा रहे हैं? गोपी?
आ, जी दीपक, बिल्कुल दो दिवसीय दिल्ली दौरे पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जो है वो आज रवाना होंगे। शाम छह बजे उनकी दिल्ली के लिए फ्लाइट है। इसके बाद में वो छत्तीसगढ़ सदन में जो है वो रात्रि विश्राम करेंगे और कल महाराष्ट्र में जो शपथ ग्रहण समारोह है उसमें वो शामिल होते हुए नजर आएंगे। अपने आला जो नेता हैं, जो वरिष्ठ नेता है, उनसे उनकी मुलाकात भी हो सकती है, क्योंकि नगरीय निकाय जो माफ कीजिएगा उपचुनाव जो अभी वर्तमान में हुए उसके साथ ही नगरीय निकाय चुनाव को जिस तरीके से डिसीजन जो है वो छत्तीसगढ़ की ओर से लिए जाने हैं।
हम्म हम्म
वन नेशन वन election की तर्ज पर जिस तरीके से त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव और नगरीय निकाय चुनाव एक साथ किए जाने की निर्णय कहीं ना कहीं सरकार ले सकती है, तो इस पर भी चर्चाएं जो है वो संभव है, क्योंकि पहला राज्य होगा यदि नगरीय निकाय और त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव छत्तीसगढ़ में होते हैं तो वन नेशन वन election की ओर पहला कदम उठाने वाला यह छत्तीसगढ़ पहला राज्य होगा। तो ऐसे में कहीं ना कहीं बड़ी उपलब्धि भी है। हालांकि इस पर सरकार अभी भी सोच विचार कर रही है, क्योंकि जनवरी में नगरीय निकाय के और फरवरी में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होने हैं। ऐसे में दोनों चुनाव के बीच में एक महीने का अंतर है और इसे किस तरीके से एक साथ किया जाए, क्योंकि इसके लिए विधानसभा में भी चर्चा हुई थी और इसके लिए सर्वे भी किया गया। हालांकि अब ओबीसी के जो ओबीसी के जो जनगणना है वो भी सर्वे जो है वो भी अब किए जाने के निर्देश दे दिए गए, तो जल्द ही इस पर फैसला लिया जाएगा। हालांकि इन तमाम विषयों पर अपने वरिष्ठ नेताओं से मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय चर्चा कर सकते हैं और उसके बाद कल मुख्य महाराष्ट्र के जो सीएम शपथ ग्रहण समारोह है उसमें वो शामिल होंगे, जिसके पश्चात राजधानी रायपुर वापस लौटेंगे। जी।
जी, तमाम महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया गोपी। तो आज कई कार्यक्रमों में भाग लेने वाले हैं मुख्यमंत्री साय। अब रुख करते हैं अगली खबर की ओर।